खड़ग से उनका प्राइवेट पार्ट जो शमशान में उन्होंने स्थापित किया था वो काट दिया, और दूसरी साइड भेरूमल का जो प्राइवेट पार्ट था वो सूख कर गिर गया अपने आप नीचे। थोड़े ही क्षणों में भैरव प्रकट हो गए, chand bhairav, उग्र स्वरूप, एक हाथ में खड़ग, दूसरे हाथ में कपाल, खप्पर, और कोई सामान्य इंसान, कोई व्यक्ति उन्हें देखे तो देखते ही मर जाए।
दोस्तों स्वागत है आपका एक नए podcast में। क्यों करना है इंतज़ार जब रियल इलेवन लेकर आए विनिंग्स की भरमार। अब एशिया कप के बाद बारी है इंग्लैंड और आयरलैंड की सीरीज़ की, और आप रियल इलेवन Inplay के साथ खेल सकते हैं और जीत सकते हैं बहुत सारे लाखों के इनाम। मैं सच बता रहा हूँ, हमने रियल इलेवन पे पर्सनली बहुत अच्छा अमाउंट जीता है एशिया कप में, और आपको पता है इस सीरीज़ में प्रोबेबिलिटी जीतने की किसकी ज़्यादा है, तो आप भी ज़्यादा से ज़्यादा इनाम जीत सकते हो। डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिलहाल podcast को शुरू करते हैं और बातों को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए एपिसोड में। आज हमारे साथ है मिस्टर परख भट्ट। ये 12 साल की उम्र से तंत्र विद्या के बारे में पढ़ रहे हैं। इसी दौरान, इनकी जर्नी के दौरान इनका बहुत सारा मिलना जुलना हुआ सिद्ध लोगों के साथ, अघोरियों के साथ। तो आज बात होगी अघोर कल्चर के बारे में, तंत्र के बारे में, मैजिक के बारे में, Black Magic के बारे में, बलि के बारे में। जो भी हमारे मिसकंसेप्शंस हैं या जो हम सुनते आए हैं वो आज आज हम इनसे क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले तो welcome Parakh ji, और आपके रूम में आते ही एक बहुत पॉजिटिव ऑरा हमें ऑलरेडी फील हो रहा है, और मैं चाहता हूँ उस मंत्र से हम शुरुआत करें जिसकी आप बात कर रहे थे।
Thank you ji, first of all thank you so much all of you for inviting me here. मंत्र के साथ शुरुआत करते हैं। ओम अखंड मंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम अघोरेभ्यो अथ घोरेभ्यो घोर घोरतरेभ्यः सर्वेभ्यः सर्व सर्वेभ्यो नमस्ते अस्तु रुद्ररूपेभ्यः। मैं अपने गुरु श्री ओम स्वामी तथा आप सभी के अंदर विराजमान माँ आदि पराशक्ति को साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ, जिनकी दिव्य प्रेरणा से हम सब यहाँ पे एकत्र हुए हैं। ओम श्री मात्रे नमः।
ब्यूटीफुल। Uh, मेरे माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा है, इससे पहले uh, हम आगे बढ़ें। आपने ऑफ the camera एक शब्द बोला था, सच्चा अघोरी। तो what is the difference between aghori या फिर झूठा अघोरी या अघोरी जो आपने बोला सच्चा अघोरी, क्या होते हैं वो?
बहुत ही सुंदर प्रश्न है, क्योंकि आज की तारीख में हम ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि वास्तव में सन्यासी, वास्तव में अघोरी, संत, योगी, महात्मा कौन होता है और जो कमर्शियल योगी महात्मा होता है वो कौन होता है। तो एक सबसे बड़ा लक्षण, सबसे बड़ा आप कह सकते हैं कि रूपक यही होता है कि जो कोई वास्तव में अघोरी रहता है, जिनके पास सीधा ईश्वर के साथ एक अनुसंधान करने की शक्ति होती है, सिद्धि होती है, वो उतना ज़्यादा जनता के बीच में, लोगों के बीच में नहीं आते। उनका जो एक स्थान रहता है वो बहुत ही ज़्यादा गुप्त जगहों पे रहता है। उनका ये नहीं रहता कि वो बाहर आके अपनी सिद्धियों का, अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करें। तो सबसे पहला लक्षण ही यही होता है एक वास्तविक संन्यासी का, वास्तविक अघोरी का, चाहे वो तांत्रिक आप कह ले, योगी कह ले, महायोगी कह ले, महात्मा कह ले, नागा साधा, नागा साधु कह ले, कोई भी आप नाम उन्हें दे दे, जो वास्तव में अध्यात्म के पंथ के ऊपर, अध्यात्म के मार्ग के ऊपर चल रहा है और जिनका उद्देश्य किसी को, किसी के पास से कुछ लूटना या फिर किसी के पास से कुछ भी प्राप्त करना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ समाज को प्रदान करना है, कुछ देना है, वो कभी कुछ अपेक्षा नहीं रखेगा, आशा नहीं रखेगा किसी से कुछ प्राप्त करने की। हमारे यहाँ पे बहुत ही सुंदर बात कही गई है अघोरी के बारे में, खप्पर में खावे और जो शमशान में लेटे उसका बचन ब्रह्मा भी न मेटे। जिसका अर्थ है जो खप्पर में खाता है, खप्पर यानी ह्यूमन स्कल, कपाल, जो कपाल में खाता है, जो शमशान में सोता है, अगर ऊपर से स्वयं ब्रह्मा आके भी कुछ कह दे, लेकिन अगर अघोरी ने आशीर्वाद दिया है तो स्वयं ब्रह्मा भी उनका वचन, उनका जो उनके मुख से निकले हुए शब्द हैं, उनका जो विधान है, उसे टाल नहीं सकते। तो ये होता है वास्तविक अघोरी कि आपको कभी, मैं तो ऐसे अघोरी से मिला हूँ जो अगर हमारे बीच में भी बैठे हो ना, आपको पता तक ना चले कि वो वास्तव में अघोरी है।
अच्छा, तो उनके मतलब जो उन्होंने कपड़े पहने होते हैं, उनका जो अ, अ, उन, मतलब उनके जो body language and all of that वो एकदम डिफरेंट रहता है।
बिल्कुल, क्योंकि आ, साधना के समय पे जो चीज़ें करनी होती है, जो एक रिचुअल्स को फॉलो करना रहता है ना, वो कभी सामान्य जीवन में उसका शो ऑफ नहीं करेंगे। अगर आपके साथ कोई वास्तविक अघोरी आकर बैठ जाए तो जीन्स में ही बैठेगा।
अच्छा, हमें लगा, हमारा तो यही इमेज बनी हुई थी कि भस्म रमी हुई, बाल लंबे लंबे, वस्त्र होंगे या नहीं पता नहीं, वो ही अघोरी होते हैं।
सिर्फ वही अघोरी नहीं होते, वो ऐसे अघोरी होते हैं जिनका शमशान के अंदर रहना, अगर उनके गुरु ने आदेश दिया है कि आपको चाहे कुछ भी हो जाए संसारिक जीवन में आपको नहीं जाना है, तो ही वे अघोरी शमशान में रहेंगे। गुरु के आदेश पर कुछ कुछ अघोरी आज की तारीख में सांसारिक जीवन भी जी सकते हैं और ये पहले से चला आ रहा है। ऐसा नहीं कि आज का ये नया क्या कुछ ट्रेंड आ गया है, ऐसा नहीं है। सारी चीज़ें पहले से होती आ रही है, लेकिन हमें पता बहुत कम है इस चीज़ के बारे में।
तो उनकी फैमिली, मतलब वो ऐसा भी अलाउड है उनको कि वो फैमिली अपनी आगे बढ़ा सकते हैं या फिर एज अ ब्रह्मचारी रहते हैं वो?
बिल्कुल बिल्कुल अलाउड है। मैं आपको एक अघोरी है तमिलनाडु के, जिन्होंने अघोर काली संस्थान वहाँ पे तमिलनाडु में उन्होंने स्थापित करी है, अघोरी गुरु मणि, अघोरी गुरु मणिकंदन। उनके गुरु ने आदेश दिया था कि आपको कुछ साधनाएं में आगे बढ़ने के लिए, प्राप्त करने के लिए, सिद्धियाँ प्राप्त करने के लिए और ईश्वरत्व को प्राप्त करने के लिए आपको शादी करनी पड़ेगी, विवाह करना पड़ेगा। तो उन्होंने उनके जो अघोर संस्थान में उनके ही गुरु के द्वारा जो एक सूचन किया गया था, बोला गया था, वही स्त्री के साथ, वही नारी के साथ उन्होंने विवाह किया और वो अघोरी आज की तारीख में भी जिंदा है। आप उनको through internet, through Google explore कर सकते हो और अघोर संस्थान के वो पीठाधिपति हैं तमिलनाडु के।
सर, अघोर शब्द को एक्सप्लेन करो, ये कल्चर कहाँ से आता है हमारे पुराणों में? एक तरफ तो क्योंकि हम लोगों का जो इंटरेक्शन ज़्यादा मंदिरों में जाके पंडितों से पूजा कराना या कुछ अगर हमें चाहिए तो हम भगवान से या मंदिरों में पूजा कराते हैं, रुद्राभिषेक करते हैं, हमारी नॉलेज यहीं तक है। अघोर कल्चर कहाँ से आता है? कब एक इंसान अघोरी के पास जाता है या अब main purpose of a Aghori क्या होता है?
अघोर का जो एक लेमैन अगर हम मीनिंग कहें, एकदम सरल भाषा में अगर बात करें कि जो घोर नहीं है, जिनसे भयभीत नहीं होना है, जिनसे डरना नहीं है, वो होता है अघोरी।
अच्छा।
जो सबसे पहले अघोरी थे वो स्वयं देवाधिदेव महादेव थे। उन्हीं के द्वारा अघोर पंथ की स्थापना की गई, उन्हीं के द्वारा अघोर क्रियाएं दी गई। अघोरियों का और अघोर पंथ का ये मानना होता है कि अगर पूरे विश्व का, पूरे ब्रह्मांड का सृजन स्वयं ईश्वर ने किया है तो उसमें से एक भी चीज़ बुरी कैसे हो सकती है, एक भी चीज़ खराब कैसे हो सकती है। चाहे वो आप शमशान की बात ले लें, चाहे आप मलमूत्र की बात ले लें, चाहे आप खप्पर की बात ले लें, कपाल की बात ले लें, कंकाल की बात ले लें। आज की तारीख में जब भी हम ये रिचुअल्स हमारे यहाँ पे फॉलो किए जाते हैं कि जब हम शमशान में जाते हैं तब किसी की अंतिम क्रिया के बाद घर पे आके हम नहा लेते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई नेगेटिव एंटिटीज़ हमारे साथ आकर you know घर में कुछ डिस्टर्बेंस क्रिएट करें। लेकिन अघोरी जो रहते हैं वो इसी एंटिटीज़ के थ्रू अपना काम कराते हैं और इन्हीं के थ्रू वो लोक कल्याण का काम करते हैं। उनका एक आप कह सकते हो कि आ, ये ट्रेडमार्क रहता है कि अगर ब्रह्मांड में सारी चीज़ें ईश्वर के द्वारा सर्जित है, उनके द्वारा सृजन किया गया है, तो मैं इन सारी एनर्जीज़ का उपयोग करके, इस्तेमाल करके भी लोक कल्याण का काम कर सकता हूँ। तो जो एनर्जीज़ को हम नेगेटिव मानते हैं, जो ऊर्जा को हम नकारात्मक मानते हैं, उन्हीं सारी चीज़ों को वो पॉजिटिव मानते हैं। और शमशान जो होता है ना, वो ब्रह्मांड खप्पर की उपमा उन्हें दी गई है। ब्रह्मांड खप्पर यानी खप्पर यानी ह्यूमन स्कल, सबसे पहली बात ये।
खप्पर में खाना, खप्पर में ही आप सारी चीज़ें, पानी पीना, उनका ये रिचुअल क्यों रहता है? क्योंकि आप काफ़ी सालों से, अभी तो आधुनिक विज्ञान जो हमारा है वो ये चीज़ कह रहा है कि पूरा जो ह्यूमन माइंड है हम उसको कभी डिटेल में नहीं समझ पाएंगे, एक्सप्लोर नहीं कर पाए कर पा रहे हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा उसमें घुसते जा रहे हैं हम, नई नई चीज़ें बाहर आती जा रही है।
एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे।
हम इतने ज़्यादा नए डायमेंशंस को एक्सप्लोर कर रहे हैं ह्यूमन माइंड के कि इतने सालों से उसको समझने की कोशिश होने के बावजूद नहीं समझ पा रहे हैं। इसीलिए जो ह्यूमन माइंड जो होता है वो किसके अंदर होता है? खप्पर के अंदर, स्कल के अंदर। और स्कल अगर जिस चीज़ को अपने अंदर समेट के बैठा हुआ है, जिसका कनेक्शन आप ईश्वर के साथ कर पा रहे हो, हम कहते हैं ना कि इन्होंने सिद्धि प्राप्त की, इन्होंने शक्तियाँ प्राप्त की, वो कैसे प्राप्त करते हैं? अपने मन को, अपने दिमाग को, अपने ह्यूमन माइंड को इवॉल्व करके, थ्रू साधना, थ्रू वेरियस रिचुअल्स। तो अगर दिमाग ना हो, अगर मन आपके पास ना हो, अगर ये माइंड आपके पास ना हो, तो सिद्धियों का प्राप्त होना इम्पॉसिबल है। तो आदिकाल से दिमाग को, ह्यूमन माइंड को सिद्धियों का सोर्स माना गया है कि अगर आप उसे ट्रेन कर पा रहे हो तो आप कुछ भी प्राप्त कर पाओगे। और इसी वजह से खप्पर में उनको ये सोर्स मानते हैं कि अगर हम इनमें खाएंगे, अगर हम इनमें ही पिएंगे सारी चीज़ें, तो हमें वो प्राप्त होगा जो स्वयं महादेव के द्वारा बोला गया है। तो इस ये जो पूरा एक था वो ब्रीफ था कि अघोर पंथ क्या है। और जो एक शुरुआत में मैंने एक मंत्र बोला कि अघोरेभ्यो अथ घोरेभ्यो घोर घोर तरेभ्यः सर्वेभ्यः सर्वशर्वेभ्यो नमस्ते अस्तु रुद्र रूपेभ्यः, ये जो मंत्र है वो अघोर पंथ का one of the most important mantras माने जाते हैं, जिसका अर्थ ये होता है कि जो घोर है, जो अघोर है, जो घोरतर से भी घोर है, मतलब घोर के भी बियॉन्ड है, एक्सट्रीम।
घोर मतलब एक्सट्रीम।
घोर आप मान सकते हो जो आपके अंदर डर पैदा करे, जो भय पैदा करे, you know. तो जो घोर भी है, जो अघोर भी है, और जो घोरतर से भी घोर है, बियॉन्ड एवरीथिंग, वैसे महादेव को, वे वे महादेव के रुद्र के जो, जो जितने भी स्वरूप हैं, उन सारे स्वरूपों को मैं नमन करता हूँ। और ये माना जाता है कि जब भी आप इस मंत्र का उच्चारण पूरे हृदय के साथ, आस्था के साथ, श्रद्धा के साथ करें, तब अगर आपके ऊपर या फिर आपके आसपास कोई भी नेगेटिव एनर्जीज प्रवर्तमान है, विद्यमान है, तो उसे दूर करा जा सकता है।
इसीलिए आदिकाल से इस मंत्र का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। तो ये अघोर के बारे में थोड़ा जो शॉर्ट टाइम में हम बता पा रहे हैं, वही ये चीज़ है।
हाँ तो भाई podcast को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों से ज़रा थोड़ी अपनी ऐप के बारे में बात कर लेता हूँ, रियल इलेवन। यहाँ पे आपको बहुत इजी क्वेश्चंस के आंसर देने हैं और आप जीत सकते हो लाखों में दबा दब पैसा। अब जैसे आपको पता है कि भाई इंग्लैंड और आयरलैंड का पहला ओडीआई मैच होने वाला है, तो यहाँ बहुत आसान सवाल का जवाब दो कि भाई जैसे कि मैच आयरलैंड जीतेगी या फिर इंग्लैंड, और यहाँ पे अपने हिसाब से स्लॉट और अमाउंट सेलेक्ट करो और बनाओ दबा दब पैसा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई, ज़रूर डाउनलोड कर लेना। हर एक व्यूअर से कह रहा हूँ दबा दब पैसा बनाओ यहाँ जाके, ठीक है। चलो अब बातों को आगे बढ़ाते हैं।
एक बार ये भी बताओ कि अघोरीज की बात हो रही है तो इनके पास कुछ स्पेसिफिक इतना इतनी अ, इतने मंत्र जाप करते हैं वो, इतनी साधना करते हैं, तो कुछ स्पेसिफिक पावर्स भी उनके पास आती हैं, और अगर आती हैं तो किस तरह की आती हैं, मतलब किस लेवल तक वो अपने माइंड को ले जा सकते हैं, थोड़ा वो बताओ।
किस्सा मैं शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ, जो गुजरात के एक इंसान का था। उनका नाम था मोहनलाल अग्रवाल और गुजरात में ही मैं पला बड़ा और उन्हीं के साथ, उन्हीं के ज्ञान की कृपा से आज मैं ये चीज़ आपको बता पा रहा हूँ। वो एक ऐसे अघोरी के संपर्क में आए थे जिन्होंने अघोर क्रियाओं के थ्रू अपना प्रतिशोध लिया था। मूल घटना ये थी,
प्रतिशोध मतलब?
बदला बदला।
बदला, रिवेंज। या सो मूल घटना ये थी कि जो अघोरी थे उनसे वे मिले और हमारे वहाँ पे चोटीला नाम का एक पर्वत है जहाँ पे माँ चामुंडा विराजमान है। माँ चामुंडा आदि पराशक्ति का एक स्वरूप है जो दैत्यों के सामने, जिन्होंने चंड और मुंड का वध किया था। तो वहाँ का जो एक क्षेत्र है ना, जो प्रदेश है, वो बहुत ही ज़्यादा सिद्ध क्षेत्र माना जाता है। ऐसा ही एक क्षेत्र वहाँ पे है गिरनार, और गिरनार पे स्वयं भगवान दत्तात्रेय विराजमान है। भगवान दत्तात्रेय को ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों का अवतार माना जाता है। तीन चोटी है वहाँ पे, तीन शिखर आप कह सकते हो, जहाँ पे एक शिखर पे, एक चोटी पे स्वयं भगवान दत्तात्रेय, दूसरे शिखर पे बाबा कीनाराम, जो हमारे यहाँ के भारत के आज से 400 साल पहले के महानतम अघोरी हो चुके, उनका एक शिखर, और जो तीसरा शिखर है वो है स्वयं गुरु गोरखनाथ का। तो चोटीला, गिरनार, ये सारा जो एक क्षेत्र है ना, वो एकदम आसपास में है और जंगलों से घिरा हुआ है। इतना, इतने बड़े बड़े पहाड़ है वहाँ पे कि आपको अगर चढ़ना हो, आपको अगर उसे पूरा एक्सप्लोर करना हो, आज की तारीख में भी कोई नहीं कर पा रहा। इतना ज़्यादा गाढ़, इतना ज़्यादा गूढ़ वो माना जाता है पूरा। उसी क्षेत्र में ये अघोरी थे और उनका मिलना हुआ मोहनलाल अग्रवाल से, जिनके ज्ञान की मैं आज पूरी बात कर रहा हूँ, जिनका ये किस्सा मैं बता बता रहा हूँ आज की तारीख में। और उनका नाम था बाबा प्रयाग भारती, वो पहले अघोर क्रिया करते थे, बाद में वो नागा साधु बने। तो मोहनलाल अग्रवाल जब प्रयाग भारती को मिले, बापू प्रयाग भारती को, तब उन्होंने ये अपना पूरा पूर्वाश्रम बताया। आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि ये जो प्रयाग भारती बापू थे, नागा संत, वो अपने पूर्वाश्रम में यानी कि दीक्षा लेने से पहले एक एडवोकेट थे, वकील थे। वो अपना एक केस लड़ रहे थे, बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोफाइल केस था उत्तर प्रदेश का। He was from Prayagraj, जो उस समय पे, यानी मैं बात कर रहा हूँ आज से सात डिकेड पहले की, उस समय पे इलाहाबाद उसका नाम था, राइट। इलाहाबाद से वो थे और वहीं पे अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे लॉ की। वो जिस पार्टी के खिलाफ केस लड़ रहे थे वो बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल पार्टी थी और इनके खिलाफ ये अपने, जिनका नाम था वेद प्रकाश शर्मा, जो बाद में प्रयाग भारती बने, लेकिन पूर्वाश्रम का नाम, दीक्षा के पहले का नाम था उनका वेद प्रकाश शर्मा। जब ये केस वो अपना जीत रहे थे, उस वक्त पे उनकी जो नेगेटिव पार्टी थी, सामने वाली पार्टी थी, उनको लगा कि अगर अभी कुछ नहीं किया गया ना तो हम लोग ये केस हार जाएंगे। तो वेद प्रकाश को मेंटली डिस्टर्ब करने के लिए, उनको हानि पहुंचाने के लिए सामने वाली पार्टी ने वेद प्रकाश जी की वाइफ का बलात्कार किया, उनका रेप किया, चार लोगों ने मिलकर, और बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल लोग थे। उनकी पत्नी का जिस तरीके से, जिस हैवानियत के साथ रेप किया गया ना, वो मैं यहाँ पे बता तक नहीं सकता। इस घटना के थोड़े ही दिनों में उनकी पत्नी ने सुसाइड कर लिया और दो बच्चे थे उनके। वेद प्रकाश जी को लगा कि शायद मैं लीगली जीत पाऊँगा। उन्होंने कोर्ट में जाकर सारी चीज़ें लड़ने की कोशिश की, लेकिन कुछ सिचुएशंस की वजह से, और जैसे आज की तारीख में भी कुछ इन्फ्लुएंसर लोग पैसे के माध्यम से, ऐसी चीज़ों के माध्यम से जीत जाता है केस, वैसे ही उस समय के इलाहाबाद में ये लोग जीत गए। वेद प्रकाश के अंदर प्रतिशोध की अग्नि, रिवेंज का जो भाव था, बदले का भाव था, वो इतना प्रबल था, इतना ज़्यादा इंटेंस था कि उन्हें कुछ भी करके बदला चाहिए था। उन्होंने ये तरीका अपनाया कि मैं तंत्र विद्या का उस माध्यम के ज़रिए मैं बदला लूँगा। उनके एक पहचानने वाले थे कामाक्षी, मतलब कामाख्या मंदिर जो है आसाम गुवाहाटी में, वहाँ पे उनके एक पहचानने वाले रहते थे जो तंत्र क्रिया करते थे। वे उनके पास गए वेद प्रकाश शर्मा और कहा कि मुझे तंत्र सिखाओ, मुझे उग्र विद्याएं सीखनी है जिनके माध्यम से मैं प्रतिशोध ले पाऊँ। उन्होंने कहा कि मेरे गुरु हैं, आप उनके पास जाइए नीलांचल पर्वत में, यानी कि कामाख्या के आसपास एक क्षेत्र में उनके गुरु रहते थे।
तो वेद प्रकाश जी उनके पास गए और पूछा कि क्या आप मुझे सिखाएंगे तंत्र विद्याएं? मुझे ऐसी विद्या आप सिखाओ जिनके माध्यम से मैं प्रतिशोध ले पाऊँ और वो जो इंसान है, वो जो चार लोग हैं, वो सिर्फ इस जीवन में ही नहीं, वो जब प्रेत योनि में जाए, जब उनका देह त्याग हो जाए, उसके बाद भी उनको पीड़ा हो। मुझे इतना ज़्यादा इंटेंस बदला चाहिए। तो उन्होंने पूछा कि आप श्योर हो कि आपको ये करना है, क्योंकि आप जिस मार्ग के ऊपर जा रहे हो वहाँ से कोई कमबैक नहीं है, फिर आप वापस नहीं आ पाओगे। एक बार अगर आपने चलना शुरू कर दिया तो बात ख़त्म। उन्होंने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे चलना है, आप मुझे सिखाओ। एक दिन डिसाइड हुआ, एक दिन तय हुआ जहाँ पे जो उनके गुरु थे वे उनको दीक्षा देने वाले थे, मंत्र दीक्षा। उनका नाम था उदयनाथ जी, गुरु का नाम। और शमशान में जब वो गए तब वो जो शमशान था ना, वो इतना ज़्यादा वहाँ पे कोई चिता नहीं जलती थी, तो शमशान की जो एक एक पहचान होती है ना, वो काफ़ी समय से लुप्त हो चुकी थी वहाँ पे। तो उसे वापस से शमशान के तौर पर स्थापित करना ज़रूरी था। तो उदयनाथ जी ने प्रयाग भारती के साथ मिलकर, मतलब गुरु और शिष्य ने मिलकर, बहुत ही कामाख्या के जो सिद्ध शमशान है वहाँ से राख, शमशान की राख, मिट्टी और जली हुई हड्डियाँ ये लाकर जो नया श्मशान था, जो नई नई जगह पे वो जो विधि करने वाले थे जहाँ पे, वहाँ पे उन्होंने शमशान को स्थापित किया। नए सिरे से इन्वोक करा गया शमशान को। सारी शमशान की जो ऊर्जाएं रहती है, जो एनर्जीज रहती है, उनको इन्वोक किया गया। विधि शुरू हुई। विधि शुरू होने से पहले उदयनाथ जी ने इनको कहा, वेद प्रकाश जी को, कि आप दिगंबर हो जाइए। दिगंबर यानी नग्न, अपने कपड़े उतार दीजिए। गुरु ने भी अपने कपड़े उतार दिए, दिगंबर होके वो दोनों शमशान में गए। और उदयनाथ जी ने आकर्षण क्रिया, आकर्षण विद्या की मदद से गांव में से एक भैंसे को बुला लिया, महिष को, जो एक राक्षस था हमारे यहाँ पे, महिषासुर। वो जो महिष होता है उसे उसको बोला जाता है भैंसा हमारे यहाँ पे। तो आकर्षण क्रिया ये होती है कि जब आपके पास ये विद्या होती है, आकर्षण विद्या, आकर्षण क्रिया, तब आप कोई भी पशु या फिर पंछी, प्राणी, आप उनको अपनी विद्या की मदद से बुला सकते हो। जब आप जहाँ पे भी बैठे हो, आपने अगर किसी का स्मरण कर दिया कि मुझे भैंसा यहाँ पे चाहिए, मुझे गाय यहाँ पे चाहिए, मुझे ये पंछी यहाँ पे चाहिए, मुझे ये पशु यहाँ पे चाहिए, मुझे शेर यहाँ पे चाहिए, तो वो भी आपकी बात मानकर वहाँ पे आ सकता है, अपने आप आ जाते हैं।
अपने आप आ जाते हैं।
इंसान पे भी वर्क करता है ये।
बिल्कुल करता है। बहुत सारी चीज़ें। वही तो अभिचार क्रिया के बारे में जब हम ये शूट होने शुरू होने से पहले बात कर रहे थे, वशीकरण से लेकर बहुत सारी चीज़ें करी जाती है, षटकर्म जिन्हें कहा जाता है, तो वो इंसान के ऊपर लागू किया जाता है। ये आकर्षण क्रिया पशुओं के ऊपर और एनिमल्स के ऊपर करी जाती है। Coming back to the point, तो महिष को बुलाया गया गांव में से, मतलब भैंसे को बुलाया गया और विधि शुरू हुई। दोनों दिगंबर थे, बहुत ही ज़्यादा इंटेंस विधि थी। वहाँ पे यज्ञ कुंड प्रज्वलित था, उसमें उदयनाथ जी और वेद प्रकाश शर्मा दोनों आहुतियाँ डाल रहे थे और इतने उग्र मंत्रोच्चार हो रहे थे कि आपको ऐसा लगे कि वहाँ पे कोई तूफान आ चुका है। बहुत ही ज़्यादा अलग प्रकार की उग्र ऊर्जाओं को, उग्र एनर्जीज को इन्वोक किया जा रहा था। और जब ये सारी चीज़ें होती है ना, तब पूरे शमशान के अंदर हाहाकार मच जाता है। ऐसी ऐसी आवाज़ें आती है, भूत प्रेत पिशाच, ये सारी जो नेगेटिव एनर्जीज होती है, जो गण माने जाते हैं, अलग अलग भगवान के, महादेव के गण माने जाते हैं, वे आके अपना प्रभाव, अपना इन्फ्लुएंस दिखाना शुरू करते हैं उस वक्त पे। हुआ ये कि ये सारी चीज़ें शुरू हुई और उदयनाथ जी ने प्रयाग भारती को, यानी उनका जो पूर्वाश्रम का नाम था वेद प्रकाश शर्मा, उनको रोक दिया कि आप बलि, आप आहुति रोक दो, अब मैं आहुति देता हूँ सिर्फ। और उन्होंने विधि शुरू होने से पहले एक तीक्ष्ण खड़ग यानी तलवार वहाँ पे रखी थी बलि के हेतु। जब उदयनाथ जी ने बलि देना, सॉरी आहुति देना शुरू किया, तब वो आहुति इतना उग्र, इतना ज़्यादा उग्र होती गई कि अचानक से वेद प्रकाश शर्मा के बॉडी के अंदर उसे ऐसा लगने लगा कि जैसे कोई बहुत ही ज़्यादा इलेक्ट्रिक शॉक उसे लग रहा हो, बिजली का झटका उसे लग रहा हो, इस तरीके का पूरा उसको फील आने लगा इंटेंसिटी के साथ। और वो अपना अपने जगह के ऊपर से खड़ा हुआ बंदा, और खड़े होके खड़े होने के बाद उसने अपना जो खड़ग था वो हाथ में लिया, उस खड़ग के ऊपर उसने अपना रक्त लगाया काट के, और फिर उसी खड़ग से एक ही झटके में वो जो महिष वहाँ पे खड़ा था, जो भैंसा खड़ा था, उसका मस्तक धड़ से अलग कर दिया। और वो जो मस्तक उसने अलग किया वो गिरकर chand bhairav की वहाँ पे स्थापना की गई थी। chand bhairav अष्ट क्षेत्रपाल, हमारे जो आठ भैरव हैं उनमें से एक भैरव है जिनका नाम chand bhairav.
आठ भैरव के बारे में भी बता सकते हो आप साथ साथ?
हाँ हाँ बिल्कुल, असितांग भैरव, उन्मत्त भैरव, chand bhairav, kapali bhairav, पूरे आठ तरीके के भैरव होते हैं जिनका जिनका इन्वोकेशन करा जाता है क्षेत्रपाल यानी कि गार्ड गार्डियन के तौर पर, कुछ डिवाइन एंटिटीज़ को गार्ड करने के लिए। फॉर एग्जांपल कामाख्या जो क्षेत्र है, माँ कामाख्या, उनके जो क्षेत्रपाल है वो उमानंद भैरव है। फिर हमारे जो काशी विश्वनाथ है वहाँ पे Kaal Bhairav उस क्षेत्र की रक्षा कर रहे हैं। तो जहाँ पे भी ज्योतिर्लिंग है, जहाँ पे भी माँ डिवाइन एंटिटीज़ की स्थापना की गई है, वहाँ पे हमेशा अष्ट क्षेत्रपाल को क्षेत्रपाल यानी कि भैरव के एक स्वरूप को स्थापित किया जाता है as a guardian, divine guardian.
As a god.
तो ये चीज़ें हुई और जो मस्तक काटा था वो काट के गिरा पूरा chand bhairav के आसन के पास, जो उन्होंने पूरा विधि के समय पे chand bhairav को आह्वान देने के लिए, उनको इन्वोक करने के लिए वहाँ पे स्थापित किया था। मस्तक वहाँ पे गिरा और सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद आ, वो जो उदयनाथ जी थे गुरु उनके, उन्होंने खड़े होकर अपने शिष्य को वेद प्रकाश शर्मा को उस मस्तक के ऊपर बैठाया। उन्होंने अपना हाथ रखा उनके मस्तक के ऊपर और मंत्र की दीक्षा दी। जो chand bhairav का जो मंत्र रहता है, मैं यहाँ पे नहीं बोलूँगा क्योंकि गुप्त माना जाता है वो चीज़, तो उनकी दीक्षा दी गई मंत्र की और ये कहा गया कि आपको अगले तीन महीने तक chand bhairav की साधना करनी है, तीव्र तंत्र साधना, उग्र तंत्र साधना। और तब से उनका नाम हुआ बालकनाथ। प्रयाग भारती बाद में पड़ा। जो उदयनाथ ने तो जो दीक्षा दी, वो दीक्षा देने के बाद उनका जो नाम दिया गया वो था बालकनाथ जी। और ये नाम का भी बहुत ही एक डीप मीनिंग रहता है। कोई भी गुरु अपने शिष्य को ऐसे ही नाम नहीं दे देता। उनका, उनके जो ग्रह नक्षत्र रहते हैं, उनके जो जन्म के नक्षत्र रहते हैं, उनकी जो कुंडली होती है, उनका एक अकड़म चक्र रहता है जिसके ऊपर से पूरा नाम और कौन सी साधना आपके लिए फलीभूत होंगी, कौन सी सिद्धियां आपको प्राप्त हो सकती है, कौन से मंत्र का जाप करने से, ये चीज़ों का ज्ञान आपको एक पूरा गुरु उसका एक इवोल्यूशन करता है। और वो उस जब वो एक आप कह सकते हैं कि वो जांच ख़त्म हो जाए, उसके बाद गुरु तय करता है कि इसको कौन सा नाम दिया जाए। तो उदयनाथ जी ने उनको नाम दिया बालकनाथ। अब वेद प्रकाश भारती, वेद प्रकाश शर्मा बन चुके हैं बालकनाथ। ठीक है, उनको बोला गया कि chand bhairav की साधना शुरू करो, पूरी विधि विधान के साथ पूरा बताया गया। थोड़े ही दिनों में उन्होंने chand bhairav की साधना शुरू की। वो साधना के दौरान दस दिन तक तो सभी चीज़ें सही चली, एकदम ठीक चली। दस दिन तक कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, कुछ नहीं था। अचानक से ग्यारहवां दिन के बाद उनका स्पाइन दुखना शुरू हो चुका था, वो बैठ नहीं पा रहे थे, कुछ नहीं कर पा रहे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी साधना रोकी नहीं। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते गए वैसे वैसे साधना उग्र होती जा रही थी, तीव्र होती जा रही थी। और एक समय ऐसा आया जब शमशान के अंदर बहुत सारे भूत प्रेत पिशाच, उनका हाहाकार बढ़ने लगा।
जब वो रात में साधना करते थे उस वक्त पे उनको आवाज़ें सुनाई देती थी, बिजलियाँ कड़कने लगती थी। और उन्होंने ये बात जब अपने गुरु को बताई, उदयनाथ जी को, तब उन्होंने कहा कि अब वक्त आ चुका है chand bhairav के प्रागट्य का। आप कल तैयार रहना, chand bhairav को आप नैवेद्य देना होगा। आपको नैवेद्य देने के बाद क्या क्या करना है ये मैं आपको बता रहा हूँ, अभी ध्यान से सुनिएगा। अगर इसमें कोई भी चूक हुई, कोई भी गलती हुई तो प्राण का खतरा हो सकता है, जान का खतरा हो सकता है। जो दिन आया रात, जो पूरी साधना वास्तव में जब chand bhairav प्रकट होने वाले थे जिस दिन पे, अचानक से बालकनाथ जी समाधि में चले गए। वो इतने ज़्यादा डीप चले गए अपने आप के अंदर साधना करते करते कि उनको आसपास के वातावरण का कुछ बोध ही नहीं रहा, ज्ञान ही नहीं रहा। वो अपने अस्तित्व से अनभिज्ञ बन गए, अनजान बन गए। सुबह उनको होश आया। मैं यहाँ पे ये नहीं बोल रहा हूँ कि वो सो गए थे, सोए नहीं थे, समाधि में चले गए थे। सुबह वो जब समाधि में से बाहर आए तब उनको बहुत पछतावा हुआ कि मेरे पास सिर्फ एक मौका था मेरा बदला लेने का और मैं वो भी चूक गया। बिलख बिलख कर रोने लगे। उदय उदयनाथ जी उनके गुरु शमशान में आए और देख लिया उन्होंने, पता चल गया कि ये पूरी विधि जो थी वो निष्फल साबित हुई है। उन्होंने कहा, उदयनाथ जी ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं समझ सकता हूँ कि ये चीज़ें होती है आपके साथ, अगर आप चाहते हो तो आपके बदले मैं उनसे प्रतिशोध ले लेता हूँ, मैं ही उनको ख़त्म कर डालता हूँ। और ये चीज़ बालकनाथ के स्वमान के ऊपर असर कर गई, उनके ईगो को लग गई। उन्होंने कहा कि अब चाहे कुछ भी हो जाए गुरुजी, अब करूँगा तो मैं ही, मैं अपना बदला स्वयं लूँगा। आज रात या तो मेरी जान जाएगी या मैं chand bhairav को सिद्ध करूँगा। गुरु ने बोला तथास्तु। फिर से रात आई और चीज़ें शुरू हुई, साधना शुरू हुई। गुरु ने क्रियाएं बोली थी कि जब बाबा प्रकट हो उस समय पे क्या क्या चीज़ें करनी है, कैसे करनी है, उनको नैवेद्य भोग के साथ धराना है पूरा, ये चीज़ें हुई। अब बीच रात मतलब मध्य रात्रि तक सारी चीज़ें चली और अचानक से जो भैंसे का मस्तक था जिसके ऊपर ये सारी क्रियाएं करी जा रही थी, उसमें से धुआं निकलने लगा। chand bhairav के प्रागट्य का समय आ चुका था और धीरे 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 जैसे मंत्र जाप आगे बढ़ते गए, थोड़े ही क्षणों में भैरव प्रकट हो गए, chand bhairav उग्र स्वरूप, एक हाथ में खड़ग, दूसरे हाथ में कपाल, खप्पर। और कोई सामान्य इंसान, कोई व्यक्ति उन्हें देखे तो देखते ही मर जाए, इतना तीव्र, उग्र और विकराल भयावह स्वरूप था उनका। क्योंकि तीन प्रकार की साधनाएं होती है, सात्विक, राजसिक और तामसिक। काफ़ी लोग अपनी प्रकृति के अनुसार साधना का चयन करते हैं। तंत्र में जैसे दक्षिणाचार तंत्र, वामाचार तंत्र होते हैं, वैसे ही साधनाएं भी अलग-अलग प्रकार की करी जाती हैं। तो उसमें से आपकी जो प्रकृति आपके गुरु को पता लगती है कि ये प्रकृति के इंसान को इस प्रकार की साधना कर सकते हैं। काफ़ी लोग जब मैं ये बातें करता हूँ तब बुरा मान जाते हैं कि आप भगवान को ऐसे क्यों पोर्ट्रे कर रहे हो, भगवान तो वात्सल्यपूर्ण होते हैं, ममतापूर्ण होते हैं, वो कभी अपने बच्चे को डराते नहीं हैं, वो माता-पिता के स्थान पर होते हैं। लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि जब हम उग्र स्वरूप की बात कर रहे हैं तब उग्र स्वरूप वात्सल्यपूर्ण नहीं है, वो तामसिक ही होंगे, क्योंकि आपने साधना तामसिक तरीके से ही की है। तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप तामसिक स्वरूप से ये एक्सपेक्ट कर पाओ कि ये आकर मेरा सिर पुचकारेंगे, पॉसिबल ही नहीं है ये चीज़। अगर आप सात्विक साधना कर रहे हो तो आपको वैसा फल मिलेगा, अगर आप तामसिक साधना कर रहे हो तो आपके सामने वैसी ही एंटिटी प्रकट होंगी, चाहे आप कुछ कर लो। chand bhairav का प्रागट्य हुआ और उन्होंने अपने एक हाथ में अपना हाथ काट कर उसमें लविंग रख दिया। उनके गुरु ने बोला था कि जब वे स्वयं chand bhairav आपका रक्तपान करें वो भोग के साथ, तभी आपको मांगना है उनसे वरदान। तो भगवान ने भोग ग्रहण किया, उनके रक्त से भीगा हुआ जो सिनेमन था वो उन्होंने ग्रहण कर लिया, खा लिया, रक्तपान कर लिया। और इसके बाद उन्होंने पूछा, मांग पुत्र क्या चाहिए? मैं प्रसन्न हुआ। गुरु ने आदेश दिया था कि जब तक chand bhairav तीन बार आपसे ना पूछे तब तक वरदान नहीं मांगना है। chand bhairav ने पूछा, उन्होंने आंसर नहीं दिया। बालकनाथ जी ने वो अपना मंत्र जप करते रहे, करते रहे, करते रहे। तीन बार जब उनको पूछा गया तब जाकर बालकनाथ जी ने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि आगे से जब भी मैं आपका आह्वान करूँ, जब भी मैं आपको बुलाऊँ, तब आप यहाँ पे प्रकट हो जाना मेरे समक्ष। और बाबा ने तथास्तु कहकर उनका वो अंतर्ध्यान हो गए, अदृश्य हो गए। इस तरीके से chand bhairav उन्हें सिद्ध हो गए। दूसरी दिन की सुबह आई, उनके गुरु आए शमशान में और जो शिष्य के ऊपर उनका जो प्रसन्न चित्त था, उनकी जो मुख मुद्राएं थी, वो देखकर ही उन्हें पता चल गया था कि chand bhairav इनको सिद्ध हो चुके हैं। गुरु ने कहा कि काम अभी ख़त्म नहीं हुआ है, काम तो अभी शुरू हुआ है। chand bhairav के बाद आपको सिद्ध करने हैं kapali bhairav. kapali bhairav भी अष्ट भैरव, आठ भैरव के स्वरूपों में से एक भैरव है। बहुत ही ज़्यादा उग्र स्वरूप, chand bhairav से भी उग्र स्वरूप। उनकी साधना चालीस दिन तक चलेगी, ये उन्होंने कहा।
तीस दिन के बाद उनको खप्पर में हर रोज़ वो रखते थे मदिरा, मद्य पात्र। मद्य पात्र में मदिरा यानी कि अल्कोहल भर के रखते थे और बहुत सारा नैवेद्य उनको चढ़ाना होता था। गुरु ने बोला था कि जब तीस दिन ख़त्म होंगे तब प्रेत आकर, जो भैरव बाबा के जो गण होते हैं वो आकर सारी चीज़ें ग्रहण करेंगे मध्य पात्र में से। आपको डरना नहीं है, आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान करने की कोशिश की जाएगी। ये भरपूर कोशिश होगी कि आप अपने साधना को बीच में छोड़कर भाग जाओ यहाँ से। ऐसी ऐसी आवाज़ें आएगी आपको कि आपका हृदय बैठ जाएगा, लेकिन डरना नहीं है, मैं आपके साथ हूँ। एज अ गुरु, गुरु के तौर पर मेरा कवच आपके साथ है, मैं आपको प्रोटेक्शन दे रहा हूँ। मैं आपको जैसा उन्होंने कहा था वैसे ही तीस दिनों के बाद ये सारी चीज़ें शुरू हो गई। और जो आखिरी के दस दिन थे उसमें भैरव के गण आते थे और जो अल्कोहल मदिरा का जो मद्य पात्र रहता था और जो भोग उन्हें उनको धराया जाता था वो चट कर जाते थे, खा जाते थे पूरा। आखिरी दिन आया। आखिरी दिन पे जब kapali bhairav का प्रागट्य होने वाला था, उनकी एक कंडीशन ये रहती है शास्त्रों के मुताबिक कि kapali bhairav जब प्रकट होते हैं अपने खप्पर के साथ, कपाल के साथ, उस कपाल के अंदर जो साधक रहता है, जिन्होंने उनकी साधना की है, उनको एक ही बार में पूरा कपाल, पूरा पात्र भर देना है मदिरा से, अल्कोहल से। अगर नहीं भरा गया, थोड़ी सी भी पात्र में जगह रह गई, अगर वो पात्र छलका के पूरा नीचे वो गिरा नहीं मदिरा, उसमें से पात्र में से बाहर निकलकर मदिरा गिरा नहीं नीचे, तो kapali bhairav क्रोधित हो जाएंगे, गुस्सा हो जाएंगे और अपने ही खड़क से साधक का गला काट देंगे।
ओ,
इतनी उग्र साधना रहती है,
पूरा फुल चाहिए एकदम ऊपर तक।
बिल्कुल। तो उनको पता लग गया था बालकनाथ जी को कि ये आसान तो नहीं रहने वाला, ये चीज़ बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी, अगर मैं ज़रा सा भी मैंने चूक करी तो मेरे तो जान गई समझो। उन्होंने आखिरी दिन की साधना से पहले, यानी कि kapali bhairav के प्रागट्य से पहले, chand bhairav को बुलाया, जिनको पहले सिद्ध कर लिया था। उनसे वरदान मांगा कि आप मुझे एक ऐसा पात्र दो जिस पात्र में मदिरा कभी खत्म ही ना हो।
हम्म।
और chand bhairav ने उनको कलश के आकार का एक पॉट जैसा कलश के आकार का एक पात्र दिया, मदिरा पात्र, और बोला कि आप इस पात्र में से जब मदिरा आप डालोगे पात्र के अंदर, kapali bhairav के खप्पर के अंदर, इसमें से मदिरा खाली ही नहीं होगी कभी। आप जितना चाहोगे उतना आप उड़ेल पाओगे। साधना शुरू हुई और मंत्र इंटेंस इंटेंसिटी के साथ पूरा मंत्रोच्चारण हो रहा था उनका। जैसे जैसे आगे बढ़ बढ़ता गया टाइम, वैसे वैसे kapali bhairav का प्रागट्य का समय भी नज़दीक आता गया। और suddenly out of the blue बिजली के कड़ाकों के साथ और इतना ज़्यादा शमशान के अंदर अंधेरा उतर आया था, मान लो कि पूरे ब्रह्मांड का जो अंधेरा है, जो डार्कनेस है, वो एक ही जगह पे इकट्ठा हो गई है। ऐसे सिचुएशन के अंदर kapali bhairav का प्रागट्य हुआ। उनका स्वरूप एकदम लाल, उनकी आंखें अंगारे जैसी। ये स्वरूप वास्तव में शास्त्रों में ऐसा ही दिया गया है। kapali bhairav का प्रागट्य होने के बाद तुरंत उन्होंने भोग मांगा। खप्पर आगे धरा और जैसे ही खप्पर आगे धरा गया, साधक यानी कि बालकनाथ समझ गया कि अभी इनको भोग देना है। उन्होंने chand bhairav का दिया हुआ पात्र, कलश आकार के पात्र जो उन्होंने chand bhairav से वरदान में मांगा था, वो उठा के मदिरा डालना शुरू किया उस पात्र के अंदर। मदिरा जैसे जैसे वो डालते जा रहे थे, kapali bhairav के मुख के ऊपर एक स्मित आ गया, वे मुस्कुरा दिए।
पता चल गया उन्हें।
बिल्कुल, क्योंकि कोई सामान्य साधक का ये काम हो ही नहीं सकता। कोई भी तुच्छ इंसान उनके पात्र को भर पाए, इतनी कैपेबिलिटी, इतनी क्षमता किसी में नहीं होती। वे समझ चुके थे कि ये पात्र जो बालकनाथ को दिया गया है वो ज़रूर chand bhairav ने ही दिया है, और इसी रीज़न से उनके चेहरे के ऊपर एक स्मित आ गया, वो प्रसन्न हो गए। ये हुआ जब ये पूरा, जब वो मदिरा का उन्होंने उड़ेल दिया, तब पूरा वो पात्र भर गया और उन्होंने अपना पान शुरू किया, मदिरा पान शुरू किया। मदिरा पान आगे बढ़ता गया, उतने में वहाँ पे एक बकरा लाया गया था बलि के हेतु, और उस बकरे के ऊपर मंत्र जप करते करते बालकनाथ जी ने अपना रक्त काट, अपना हाथ काट दिया और उस बकरे के ऊपर छिड़का गया रक्त, उसकी बूंदें छिड़की गई। और जैसा ही, जैसे ही भगवान kapali bhairav ने मदिरा पान ख़त्म किया, तुरंत ही वैसे जो बकरे बकरे को रक्त छिड़का गया था उनको वो पूरा ऐसे खा गए, वो बकरा ऐसा सिकुड़ गया कि मान लो उसके अंदर मीट है ही नहीं, मांस है ही नहीं, बिल्कुल उनको खा लिया गया था पूरा अंदर से।
स्केलेटन बन गया,
तो ये क्रियाएं ख़त्म हुई उसके बाद kapali bhairav ने पूछा उनसे, वत्स मैं प्रसन्न हुआ हूँ आपकी साधना से, क्या महेच्छा है आपकी, आपकी, आपकी क्या डिज़ायर है, आपकी क्या इच्छा है, मैं आपको क्या दे सकता हूँ वरदान में। तो ये चीज़ें उन्होंने पूछा और उन्होंने कहा कि जब भी मैं आपका आह्वान करूँ, जब भी मैं आपको बुलाऊँ अपने पास आमंत्रण देकर, आपको प्रकट होना है और मेरा काम करना है। उन्होंने कहा ठीक है, मैं आपको वरदान देता हूँ कि मैं आपकी हर इच्छा पूरी करूँगा। ये क्रिया ख़त्म हुई। तीसरा दिन आया, जब पूरा क्रिया के बाद का दिन आया, उदयनाथ जी आए, उनके गुरु आए और पता चल गया कि चलो kapali bhairav भी उनको सिद्ध हो चुके हैं। अभी आखिरी क्रिया और करनी थी और आखिरी क्रिया थी कर्ण पिशाचिनी को सिद्ध करना था और कर्ण पिशाचिनी को भी ऐसे ही तरीके से सिद्ध किया गया। I not go in the details क्योंकि वापस बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन वो इनसे ज़्यादा इनसे ज़्यादा तीव्र साधना नहीं रहती है। कर्ण पिशाचिनी की जो साधना थी उनकी वो इक्कीस दिन की थी और तुरंत ख़त्म हो गई और बहुत ईजीली ख़त्म हो गई। कर्ण पिशाचिनी उनको सिद्ध हो गई। और जब उनने उन्होंने पूछा बालकनाथ ने उदयनाथ को कि गुरुजी ये chand bhairav kapali bhairav का तो समझ में आ रहा है कि इनको सिद्ध क्यों करना है, लेकिन कर्ण पिशाचिनी को क्यों सिद्ध करना है, इनका क्या हेतु है? तब उन्होंने कहा कि कर्ण पिशाचिनी को इस प्रयोजन के साथ सिद्ध करना है कि जब आप अपना प्रतिशोध ले रहे होंगे तब आपकी शत्रु के साथ जो भी घटनाएं घट रही होंगी, chand bhairav और kapali bhairav उनके साथ जो कुछ भी कर रहे होंगे, वो आपके पास कोई तो होना चाहिए जो आपको कान में आकर माहिती दे, आपको इन्फॉर्मेशन आके दे जाए, क्योंकि आप तो वहाँ पे प्रकट नहीं रह पाओगे। इस वजह से उनको कर्ण पिशाचिनी को सिद्ध करना था। कर्ण पिशाचिनी इक्कीस दिन के बाद सिद्ध हो गई उनको और अब बारी आई प्रतिशोध की। उन्होंने सबसे पहले कर्ण पिशाचिनी उससे विद्या से ये पूछा कि मुझे ये बताओ कि चारों के चारों शत्रु अभी है कहाँ पे। और कर्ण पिशाचिनी ने बताया कि तीन अभी इलाहाबाद में ही है, यानी कि आज के प्रयागराज में ही है, लेकिन एक शहर के बाहर है। और बालकनाथ ने ये समझ लिया कि मुझे अपना प्रतिशोध लेना है तो मुझे वापस इलाहाबाद जाना ही पड़ेगा। वो जो चार शिकार थे उनके नाम थे भेरूमल, दूसरा नाम गोपाल टंडन, तीसरा जो बंदा था उसका नाम था वीरेंद्र मेहरा और चौथा था देवचंद बंसल। ये चार लोगों के साथ उनको बदला लेना था। उसने सबसे पहले भेरूमल को चुना क्योंकि भेरूमल ही वो इंसान था जिसने ये पूरा आइडिया एग्जीक्यूट किया था कि अगर हमें ये एडवोकेट को उसका माइंड डाइवर्ट करना है, उसको हराना है, तो उसकी बीवी का हम बलात्कार कर देते हैं। तो इस जो पूरी घटना के, पूरी षड्यंत्र के पीछे का जो मास्टरमाइंड था वो भेरूमल था। वो गया भेरूमल के घर पे, दोपहर का टाइम था और भेरूमल गार्गल कर रहा था।
उसने गार्गल करने के बाद उसके मुंह का जो पानी था वो घर की बाहर का जो हमारा आंगन आंगन रहता है ना हमारा छोटा सा, उस आंगन के अंदर उसने गार्गल करके पानी छोड़ दिया अपना। और सबसे पहले बालकनाथ ने उस मिट्टी को जहाँ पे वो पानी गिरा था उसके मुख में से, उस मिट्टी को अपनी एक छोटी सी प्लास्टिक की थैली में भर लिया। क्योंकि जब भी आप किसी के ऊपर अभिचार क्रिया करना चाहते हो तब ये बहुत ज़रूरी है कि सामने वाले इंसान की कोई चीज़, कोई ऐसी चीज़ जो उसकी प्राइवेट हो, जिसने उसे यूज़ किया हो या तो या तो फिर उसके टच में आई हो।
हाँ, कहते हैं कि बाल हो या टी शर्ट हो उनकी।
बाल, टी शर्ट, नाखून, बिल्कुल करेक्ट।
डीएनए होना चाहिए ना बेसिकली।
तो इस वजह से उन्होंने सबसे पहले ये मिट्टी एकत्र कर ली अपने पास और फिर अंदर गए। भेरूमल को कहा कि पहचाना मुझे? और भेरूमल पहचान नहीं पाया शुरुआत में, क्योंकि तीन महीने तो बीत चुके थे पहली साधना के, और उसके बाद के दो चार महीने और, तो टोटल सात आठ महीने बीत चुके थे। और वो जो बालकनाथ था वो उसकी पूरी दाढ़ी बड़ी हुई थी, मतलब एडवोकेट जैसा कोई, मतलब उसका था ही नहीं, कोई लुक ही नहीं था। जो वकील था वो पूरा बदल चुका था। इस वजह से उनको नहीं पहचान पाए शुरुआत में। और फिर उन्होंने लिंक, एक क्लू दिया कि बहुत तुम्हें शौक़ है ना पराई स्त्रियों को परेशान करने का, याद आया अभी कुछ? तो उन्होंने मजाक उड़ाया फिर भेरूमल ने कि अच्छा वेद प्रकाश शर्मा यहाँ पे क्या कर रहे हो, जाओ मैं तुम्हें थोड़े थोड़े बहुत पैसे देता हूँ, जाओ साधु बन ही चुके हो तो अभी आराम से हरिद्वार में जाके साधना करो, यहाँ पे क्या काम है तुम्हारा। और वो इतना गुस्से हो गए बालकनाथ जी, उन्होंने कहा कि तीन दिन के बाद तू नहीं होगा, और मैं तुझे ये बोल के जा रहा हूँ ताकि जो पीड़ा, जो वेदना मेरी पत्नी ने सही थी वो मैं तुझे दे के जा रहा हूँ, और तुझे ये पता होना चाहिए कि तेरी मृत्यु कब आने वाली है। ऐसा बोल के वो चले गए। लेकिन भेरूमल अभी भी सीरियस नहीं था, उसने ये तो मजाक कर रहा है, क्या कुछ भी बोल रहा है, बका रहा है। वो चला गया और बालकनाथ जी ने जो मिट्टी ली थी उसको शमशान में लेकर उस मिट्टी को गाड़ दिया। उसके ऊपर पूरा यंत्र बनाया गया। यंत्र बनाने के बाद उसके उसका जो एक आकृति होता है ना, भेरूमल की एक एक काइंड ऑफ, हम वुडू वुडू डॉल क्या होती है, नहीं, वुडू डॉल मतलब आप किसी व्यक्ति का कुछ भी प्राइवेट जो चीज़ है उसको वुडू डॉल के साथ अटैच कर दो तो वो दोनों ऊर्जा एक हो जाती है, और फिर जो भी चीज़ आप वुडू डॉल के साथ करो वो उसके साथ होती है। तो वैसे ही प्रक्रिया, वैसे ही पूरी विधि शमशान के अंदर करी गई भेरूमल के लिए, और उसे नाम दिया, उसे मतलब जो प्रसंग था, पूरी घटना थी, उसमें मारण प्रयोग नाम दिया गया। जो मैं अभिचार क्रिया के बारे में बता रहा था, वास्तव में तंत्र महली विद्या नहीं है, ये हम बहुत बार गलती कर देते हैं समझने में। अभिचार क्रिया जो है, मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, स्तंभन और विद्वेषण, ये षटकर्म बोले जाते हैं। ये वास्तव में Black Magic माना जाता है। तंत्र Black Magic नहीं है। तंत्र तो वास्तव में ईश्वर तक पहुंचने का माध्यम है। हम पूजा करते हैं वो भी तंत्र है, हम भगवान को पुष्प चढ़ाते हैं वो भी तंत्र है, हम मूर्ति पूजा करते हैं, मूर्ति के अंदर प्राण की प्रतिष्ठा करते हैं, ईश्वर को इन्वोक करते हैं, वो भी मंत्र है, वो भी तंत्र है एक्चुअली। तो उन्होंने मारण प्रयोग का मतलब अभिचार क्रिया का प्रयोग करके उस शमशान के अंदर उनकी एनर्जी को डाल दिया। और एक ही चीज़ जो सबसे पहले उन्होंने करी, उनका यानी कि जो भेरूमल का प्राइवेट पार्ट था, उन्होंने सोचा कि यही चीज़ मूल थी मेरी पत्नी के दुख के पीछे, उनकी पीड़ा के पीछे। उन्होंने एक छोटा सा कांटा उठाया और प्राइवेट पार्ट के ऊपर भोंक दिया। दूसरी साइड जो भेरूमल था उसे गजबनाक पीड़ा होने लगी, इतनी भयंकर पीड़ा कि एक भी डॉक्टर के पास सॉल्यूशन नहीं था कि ये हो क्यों रहा इसे। तीन दिन तक यही चला और तीसरे दिन सुबह ये जो थे बालकनाथ, उन्होंने खड़ग से उनका प्राइवेट पार्ट जो शमशान में उन्होंने स्थापित किया था वो काट दिया। और दूसरी साइड भेरूमल का जो प्राइवेट पार्ट था वो सूख कर गिर गया अपने आप नीचे। तब उसे रियलाइज़ हुआ भेरूमल को कि जो तीन दिन पहले ये बंदा बोल के गया था मुझे, वो फेंक नहीं रहा था, वो सच बोल रहा था। उसने अपने परिवार को बुलाया, बोला कि मैं मरने वाला हूँ, मुझे कुछ हो जाएगा। और वो कुछ ज़्यादा बोल पाए अपना उसके पहले ही, क्योंकि कर्ण पिशाचिनी एक एक सेकंड का अपडेट दे रही थी, उनको इन्फॉर्मेशन दे रही थी, माहिती दे रही थी, विगत दे रही थी कि क्या हो रहा है भेरूमल के घर पे, घर के ऊपर। बालकनाथ ने chand bhairav को आदेश दिया कि उनके उन्हें उन्हें मार कर आओ, उनका भोग लेकर आओ आप, मैं भेरूमल को नैवेद्य के तौर पर आपको अर्पण करता हूँ। और chand bhairav तुरंत उनके पास गए, भेरूमल के पास, उनको इतना ज़्यादा अंदर से निचोड़ लिया कि वो बंदा कुछ बोल ही नहीं पाया और सडनली मर गया,
जैसे वो बकरे को निचोड़ा था।
तुरंत मर गया वो भेरूमल। अब भेरूमल के बाद बारी थी गोपाल टंडन की। गोपाल जो था उसने उसकी पत्नी के साथ, मतलब बालकनाथ की पत्नी को गालों के ऊपर, उसकी चेस्ट के ऊपर बहुत सारी ईजाएँ पहुंचाई थी, बहुत सारे नाखूनों के वो सारे रैशेस और वही सारी चीज़ें करी थी। तो बालकनाथ ने ये तय किया कि मैं इसकी जो मृत्यु होगी वो इसी तरीके से लाऊंगा जिस तरीके से उसने मेरी पत्नी को पीड़ा दी थी। गोपाल टंडन के घर पे वो गए, सॉरी दुकान पे गए और दुकान पे वो खड़ा था और उन्होंने कहा कि पहचाना मुझे, तो सेम वही चीज़ हुई, नहीं पहचान पाए तो ठीक है। तो बाद में पहचाना और कहा कि तुम्हें पचास साठ पैसे देता हूँ, तुम जाओ अपने लिए बीड़ी वीड़ी कुछ खरीदो, सिगरेट खरीदो और आराम आराम करो, ये क्यों यहाँ पे घूम रहे हो यहाँ पे। और ये अपमान भी वो सह नहीं पाए बालकनाथ। और दुकान से जाते वक्त उन्होंने उनके बाल खींच लिए, हाथों के बाल खींच कर वापस से शमशान में ले गए और kapali bhairav को इन्वोक किया गया। kapali bhairav को इन्वोक करने के बाद अभी उन्होंने इतना उसको मेंटली प्रताड़ित किया, टॉर्चर किया गोपाल टंडन को। तीन दिन वो बोल के गए थे कि मैं तुम्हें तीन दिन के अंदर मार दूंगा। जस्ट लाइक भेरूमल, गोपाल ने भी विश्वास नहीं किया कि ये वास्तव में ऐसा होगा, ये फेंक रहा है। उन्होंने यही कहकर उनको भगा डाला वहाँ से कि चल भाग यहाँ से, कुछ भी बात करता है पागल कहीं का। तो ये चीज़ें हुई और तीन दिन के दौरान उतनो उसको इतना मेंटली इंस्टेबल कर दिया कि वो अपने आप अपना ही बॉडी कुरेदने लगा, काटने लगा। जैसे उसने उसकी पत्नी के साथ किया था वैसा ही चीज़ वो अपने साथ करने लगा। अपने सारे जगहों पे नाखून के रैशेस वगैरह, खून निकालने लगा। उसके घर वाले नहीं समझ पा रहे थे कि ये इतना पागल जैसा बिहेवियर क्यों कर रहा है, कल तक तो ठीक था, इसको हो क्या गया। उनको लगा कि कोई भूत प्रेत का कुछ चक्कर है, तो तांत्रिकों को बुलाया गया। उनको बुलाने के बाद उन्होंने कुछ करने की कोशिश की, कुछ नहीं हो पाया। उल्टा kapali bhairav ने उनको डरा दिया तांत्रिकों को, तांत्रिक भाग गए वहाँ से। और तब जाकर लास्ट में ये हुआ कि जो शमशान में उसकी ऊर्जा स्थापित करी गई थी मारण प्रयोग के थ्रू, उन्होंने उनका जो हृदय का स्थान था गोपाल का, वो मसल दिया। और यहाँ पे गोपाल का जो हृदय था, उसका जो हार्ट था, वो एकदम उसे लगा कि हार्ट अटैक आ रहा है उसे, और पूरा बंदा ख़त्म हो गया एक ही झटके में। अब बारी थी तीसरे विक्टिम की, तीसरे बंदे की जिस जिसने ये आ, किया था। उसका नाम था वीरेंद्र मेहरा। अब बालकनाथ को पता चल गया था कि ये बात फैलेगी आगे, क्योंकि ये चारों बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थे एक दूसरे के साथ। तो अगर मैंने वीरेंद्र को जाकर पहले ही बोल दिया कि मैं तुम्हारी जान लेने वाला हूँ, तो वो भाग जाएगा शायद यहाँ से, और मेरा जो प्रतिशोध है वो शायद डिले हो जाए। तो वो उसे पोस्टपोन नहीं करना चाहते थे। तो पहले उन्होंने ये किया कि वीरेंद्र मेहरा के ऊपर उन्होंने कुछ ऐसे प्रयोग करे जिन प्रयोगों के थ्रू उनका माइंड एकदम इंस्टेबल हो गया और वो पागलों जैसा बिहेवियर करने लगा। कुछ भी बातें करता रहता था, पूरे दिन ऐसे ही बैठा रहता था, ना कुछ काम करता था, ना कुछ काज करता था, ना किसी के साथ बात करता था, ना हंसता था, ना रोता था। ऐसा लगा मानो जैसे पुतले की तरह उसे बिठा दिया गया हो। इतना करने के बाद उनको वहाँ पे वीरेंद्र मेहरा के पास वो गए, उनको कहा कि मैं तुम्हें चार दिन के अंदर मार दूंगा। अगेन सेम हुआ कि क्या बा क्या बकवास कर रहे हो, नहीं माना गया कुछ भी।
अब ये हो गया था कि वीरेंद्र मेहरा दो दिन के अंदर इतने छटपटाए, इतने छटपटाए कि उनको समझ में आ गया कि ये बंदा सच बोल रहा था। और वो दो दिन के बाद भागे चौथे बंदे के पास, जिसका नाम था देवचंद बंसल। उनके पास जाकर वो खड़े हो गए। उनको बोला कि मेरी जो हालत हो रही है वो वेद प्रकाश की वजह से हो रही है, वो वकील की वजह से हो रही है। दो लोग ऑलरेडी मर चुके हैं, हमारे दो दोस्त मर चुके हैं इसी वजह से, और मुझे भी वो आकर कह गया है कि मैं अभी दो दिन में जाने वाला हूँ। और जैसा ही वो आगे कुछ बताने जाए कि उनको कहाँ ढूंढना चाहिए, उसका उसका जो एक लुक था वो कैसा था, कुछ वर्णन करने जाए, वैसे उसके पहले कर्ण पिशाचिनी ने आकर समाचार दे दिया, इन्फॉर्मेशन दे दी, और तुरंत kapali bhairav ने आ, ये अपना बालकनाथ जी ने उनको आदेश दिया कि ये इससे पहले कुछ बता दे, उसको राज बता दे मेरे बारे में, मेरे लुक के बारे में, मेरी आइडेंटिटी के बारे में, ख़त्म कर दो। और ये जो था बंदा वीरेंद्र मेहरा, वो कुछ बोलने जाए उससे पहले सडन उसकी डेथ हो गई। उसके सामने ही, देवचंद बंसल के सामने उसकी डेथ हो गई। अब देवचंद समझ चुका था कि भाई साहब
अगला नंबर मेरा है।
मेरा भी नंबर है।
अब मेरा नंबर है, ये तो मेरे सामने ही लुढ़क गया। उसने अपने परिवार के पास जाकर सारी बातें बता दी कि देखो मेरे से पाप हो चुका था, अब ये जो वकील है वो मेरे पीछे पड़ा है, और जो मेरा दोस्त था वीरेंद्र मेहरा, उसने जाने से पहले मुझे ये बोला था कि कुछ भी करके इस वकील को ढूंढ लो, अदरवाइज़ मृत्यु पक्की है। तो अब चाहे कुछ भी हो जाए आप उसे ढूंढने जाइए। उसके परिवार वाले वीरेंद्र बालकनाथ जी को यानी कि वेद प्रकाश शर्मा को ढूंढने के लिए जगह जगह भटकने लगे, सारे शमशान में जाने लगे इलाहाबाद के उस समय के, और जितनी भी जगह ऐसी थी जो अघोरियों की, तांत्रिकों की जगह मानी जाती थी, वो सारी जगह उन्होंने एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया। कुछ नहीं मिला। इस साइड पे बालकनाथ जी को पता चल गया कि उनके परिवार वाले मुझे खोज रहे हैं, मुझे ढूंढ रहे हैं। उन्होंने तुरंत भैरव जी को आदेश दिया कि अब इसका खेल तमाम करके आओ, ख़त्म करके आओ, क्योंकि घर पे कोई था नहीं। तो ये बंदा देवचंद बंसल, उनकी डेथ हो गई घर पे, उनके परिवार वाले बाहर खोज रहे वकील को, किसी को पता ही नहीं है कि ये बंदा ऑलरेडी चला गया, उसकी मृत्यु हो चुकी है। अब परिस्थिति ये हुई, सिचुएशन ये हुई कि उसकी पत्नी को एक बाबा मिले मंदिर में और उन्होंने कहा कि जो कोई ये प्रक्रिया कर रहा है, मारण क्रिया, अभिचार क्रिया वगैरह वगैरह, देवचंद बंसल की पत्नी, हाँ, उनको बाबा मिले और उन बाबा ने उनको कहा कि आप कोई ऐसे अघोरी को ढूंढो, कोई ऐसे औघड़ महात्मा को ढूंढो जो अभिचार क्रिया को रिवर्स कैसे करना है वो जानता हो, क्योंकि अभी वही उनको बचा पाएंगे जो अभिचार क्रिया करने में सक्षम हो, क्योंकि जहर का तोड़ जहर ही होता है, उसको जहर के अलावा कोई नहीं काट सकता।
देवचंद बंसल की वाइफ को।
तो अगर एंटीडोट चाहिए जहर का तो जहर में से ही बनाना पड़ेगा। तो अभिचार का एंटीडोट चाहिए तो अभिचार क्रिया करने वाले इंसान को ही ढूंढना पड़ेगा जो रक्षण दे पाए, प्रोटेक्शन दे पाए उनको। तो ये घटना होने के बाद वे वापस से शमशान में घूमने लगे और अपना पूरा बदला ख़त्म करके, प्रतिशोध ख़त्म करके बालकनाथ जी समेट रहे सब कुछ शमशान के अंदर। वो उस समय का जो शमशान का नाम था वो था जूसी शमशान, उस वक्त का, जो आज भी शायद वहाँ पे, लेकिन नाम बदल चुका होगा। तो पूरा शाम को सारी चीज़ समेट के वो जा रहे थे और अचानक से देवचंद की वाइफ अंदर चलती हुई आई। उनको पता नहीं था कि ये वेद प्रकाश है, उनको कुछ डिटेल वगैरह पता नहीं थी। उन्होंने आके बालकनाथ के पांव पकड़ लिए कि बाबा अब आप ही एक आसरा हो, आप ही एक सहारा हो, मेरे पति को बचा लीजिए, चाहे कुछ भी हो जाए। वो बिलख बिलख कर रोने लगी। उसकी पत्नी को रोते हुए देखकर बालकनाथ जी को अपना पास्ट, अपनी पत्नी याद आ गई। कैसे उसकी पत्नी के साथ जब ये अत्याचार हुआ था, ये बलात्कार हुआ था, तब वो कैसे रो रही थी, उसकी ट्रीटमेंट के वक्त के जो स्थिति हो रही थी वहाँ पे हॉस्पिटल में वो कैसे थी, ये सारी चीज़ें उन्हें रिकॉल होने लगी। और उन्हें अचानक से ये एहसास हुआ कि मैं अपना प्रतिशोध लेने के बाद भी खुश नहीं हूँ, आनंद में नहीं हूँ, मुझे तृप्ति नहीं हो रही, सेटिस्फेक्शन नहीं हो रहा। तब जाकर उन्हें रियलाइज़ हुआ कि प्रतिशोध किसी भी चीज़ का तोड़ नहीं होता, सॉल्यूशन नहीं होता। लेकिन अब तक देर हो चुकी थी। उन्होंने देवचंद की पत्नी को कहा कि मानव यानी कि इंसान करुणामय हो सकता है, इमोशनल हो सकता है, लेकिन जब आप किसी देव को, किसी उग्र देवता को साध लेते हो, उनको इन्वोक कर लेते हो, तब वो मंत्र के अधीन होते हैं। और ऐसे देवता जो मंत्र के अधीन हैं वो आपका काम करके ही रहेंगे, उनके पास कोई फीलिंग्स नहीं होगी। वो आपको ये नहीं कहेंगे कि अरे ये तो इंसान है, मैं इसको कैसे मार सकता हूँ। किसी पर्टिकुलर इंटेंशन के साथ अगर उनको इन्वोक किया गया है तो उनका इंटेंशन ख़त्म किए बिना, वो कार्य ख़त्म करे बिना वो वापस नहीं लौटेंगे। इतना कहकर वो वहाँ से चले गए। अब बारी थी पछतावे की। तुरंत वे कामाख्या गए, आसाम गए अपने गुरु के पास, उदयनाथ जी के पास। उदयनाथ जी उनका मुख देखकर ही समझ गए, चेहरा देखकर ही समझ गए कि कुछ अलग चीज़ में, अलग जोन में है ये।
उन्होंने सॉल्यूशन बताया, निराकरण बताया कि बारह साल आप साधनाएं करें अलग अलग प्रकार की, और साधना करने से पहले वो जो चार आत्माएं हैं, भेरूमल, गोपाल टंडन, वीरेंद्र मेहरा और देवचंद बंसल, ये चारों की आत्माएं प्रेत योनि में भटक रही है आज की तारीख में। आप सबसे पहले उन्हें मुक्ति दीजिए ताकि आपका जो एक बोझ है मन के ऊपर, वो बोझ कम हो, और उनको मुक्ति आप दे सकते हो परशुराम कुंड में, क्योंकि परशुराम कुंड में स्वयं भगवान परशुराम ने त्रेता युग में उन्होंने अपनी माता का मस्तक काट दिया था। उनकी माता का नाम था रेणुका। अपने पिता के कहने पर, उनके आदेश पर उन्होंने स्वयं अपनी माता का मस्तक काट दिया था और उनका उनका जो एक प्रायश्चित उन्होंने जहाँ पे किया था वो परशुराम कुंड में उन्होंने किया था, वही जो वो कुंड में किया था। और उसी कुंड के अंदर उदयनाथ जी ने आदेश दिया कि बालकनाथ, तुम वहाँ पे जाकर प्रायश्चित करो ताकि तुम उस कर्म में से, उस क्रिया में से मुक्त हो पाओ, तुम्हारे आत्मा के ऊपर जो बोझ तुम अभी महसूस कर रहे हो वो कम हो। और वो गए परशुराम कुंड के पास, उन्होंने सारी विधि विधि विधान क्रिया करके पिंडदान किया और उस वक्त पे चारों की चारों आत्माएं प्रकट हुई, भेरूमल, गोपाल टंडन, वीरेंद्र मेहरा, देवचंद बंसल। चारों की चारों आत्माओं को उन्होंने पूछा कि मैं आपका अपराधी हूँ, मैं आपका दोषी हूँ, आप मुझे जो दंड देना चाहते हो, जो मेरा अपराध का आप मुझे बोध कराना चाहते हो, आप मुझे कराओ, मैं आपका कोई भी दंड स्वीकारने के लिए तैयार हूँ। वो चारों आत्माएं जानती थी कि अब चाहे हम प्रेत हो लेकिन हम कुछ नहीं कर पाते, हम हम कुछ कर नहीं पाएंगे इनका, क्योंकि ये जो बालकनाथ है वो हमसे बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है। तो उनकी भी गलती थी, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हमारी भी गलती थी और हमने भी आपका बहुत बड़ा नुकसान किया है, बस आपसे अब यही विनती कर रहे हैं, यही प्रार्थना कर रहे हैं कि आप हमें प्रेत योनि में से मुक्ति दिला दें। और तब जाकर बालकनाथ जी ने सारे विधि विधान के साथ परशुराम कुंड में रिचुअल के साथ पिंडदान करके उनको प्रेत योनि में से मुक्ति दिलाई। और फिर जाकर बाद में उन्होंने नागा संप्रदाय की दीक्षा ली, ना, नागा साधु से, और उनका नाम हुआ प्रयाग भारती। और वो प्रयाग भारती बाद में गुजरात ट्रैवल करके चोटीला के पास मांडव नाम का एक छोटा सा प्रदेश है और वहीं पे जंगल भी है, वहीं पे आकर वो रह रहे थे। और यहीं से पूरा पूरा पूरी जो घटना थी, पूरा जो वाकया था, वो पूरे गुजरात में फिर फैला।
और वो जब तक जिए तब तक उन्होंने लोगों को यही संदेश दिया कि प्रतिशोध से आपके अंदर की जो ज्वाला है वो शांत नहीं होगी। लोगों की भलाई करिए, आपके साथ जो हुआ वो शायद आपके कर्म के कोई विधान हो सकते हैं, शायद ये हो सकता है कि आपके जीवन में ये घटने वाला होगा इसलिए हुआ होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कोई ऐसी क्रिया कर बैठो जिसके करने के बाद पूरी ज़िंदगी आप पछता आप पछताओ बेसिकली। तो ये थी पूरी कहानी जो आपने पूछा था कि कौन सी सिद्धियाँ रहती है। इस टाइप की आप कह सकते हो कि उग्र साधनाएं होती है, सिद्धियाँ हासिल की जाती हैं। और सिर्फ ऐसा ही नहीं कि बुरी चीज़ों के लिए। मैंने एक नाम लिया था बाबा किनाराम जी का, जो हमारे आज के वाराणसी में एक क्रीमकुंड जगह है विजय चौराहा में। क्रीमकुंड में पूरे विश्व में आज की तारीख में सिर्फ और सिर्फ दो जगह पे माँ हिंगलाज विद्यमान है। एक जगह जो शक्तिपीठ है पाकिस्तान में और दूसरी जगह क्रीमकुंड। माँ की असीम कृपा उनके ऊपर थी, बाबा किनाराम जी के ऊपर। आज की तारीख में भी भाई अगर आप क्रीमकुंड जाओगे, आपको कोई भी बड़ी से बड़ी दिक्कत हो, 400 साल पहले वहाँ पे एक धुनी प्रज्वलित करी गई थी बाबा किनाराम के माध्यम से, उनकी साधनाओं के बाद वो धुनी 400 साल से प्रज्वलित है, बुझी ही नहीं है। और उस धुनी में से जो भस्म मिलती है हमें, उस भस्म को आज की तारीख में भी प्रसाद के तौर पर दिया जाता है। उस जगह का प्रसाद ही भस्म है। और ये मैं अपने खुद के अनुभव से बता रहा हूँ, उस भस्म में इतनी शक्ति है कि अगर आप किसी भी बड़े रोग से पीड़ित हो, किसी भी आप बड़ी से बड़ी समस्या से पीड़ित हो ना, उस भस्म को आप तिलक के तौर पर लगाओ और उसका एक छोटा सा प्रसाद अपनी उंगली के ऊपर आप अगर जीहवा के ऊपर यानी टंग के ऊपर आप प्रसाद के तौर पर उन्हें लो, तो आपकी बहुत बड़ी से बड़ी बहुत सारी समस्याएं उनका निराकरण आ सकता है। मैं काफ़ी बार भाई लोगों को कहता रहता हूँ कि जब भी आपको ये लग रहा है कि आपके ऊपर अभिचार क्रिया का प्रयोग किया गया है, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं कि सर मुझे लग रहा है कि आ, मेरे ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है, मुझे लगता है कि हमारे आसपास बहुत सारी नकारात्मक ऊर्जाएं विद्यमान है। सौ प्रतिशत में से पंचानवे प्रतिशत केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे कुछ होता ही नहीं है।
उनके भ्रम, उनके मन का भ्रम होता है, सिर्फ भ्रमणा होती है, इल्यूजन होता है कि मेरे ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है। सिर्फ पाँच प्रतिशत केसेस ही ऐसे आते हैं जहाँ पे वास्तव में किसी के ऊपर कुछ करा गया है।
So is there any way कि हमें पता लग जाए कि हाँ मेरे को सच में कुछ हो रखा है? कि
बिल्कुल, मैं यही लोगों को कहता रहता हूँ कि जब भी आपको ये महसूस हो तब आपको किसी पाखंड में या फिर किसी अंधश्रद्धा के चक्कर में फंसने की ज़रूरत नहीं है। आज की तारीख में जो हमारा एक कमर्शियल युग है, छोटी से छोटी विधि कराने के लिए लोग पैसे लेते हैं। अगर सही तरीके से हो रहा है तो चलो ठीक है कि दक्षिणा हम दे, लेकिन सिर्फ लूटने के चक्कर में ये सारी चीज़ें हो रही तो ये तो एथिकल नहीं है, गलत है बिल्कुल। तो मैं कहता हूँ उनको कि जब भी आपको ये महसूस हो रहा है कि आपके ऊपर कुछ है, अगर आपको कोई भी नेगेटिव एनर्जी सता रही है या फिर आप अपने मन से पीड़ित हो, आपकी आपके जीवन में चीज़ें ठीक नहीं जा रही, तब आप सबसे पहले माँ का स्मरण कीजिए, आदि शक्ति का। क्योंकि जब एक आदि शक्ति, एक माँ अपने बच्चे को बचाने के लिए आत, आती है ना, तब वो शेरनी बन जाती है। अपने बच्चे की रक्षा करने के लिए माँ कुछ भी कर सकती है। दुर्गा सप्तशती में एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली प्रयोग दिया गया है जिसका नाम है दुर्गा कवच, यानी the protection from the Durga माँ। उसमें आप अगर उसका पठन करोगे, पूरा संस्कृत में है, पंद्रह मिनट लगती है। उसमें एक स्पेसिफिक स्तांजा आता है जहाँ पे ये लिखा गया है, अभिचाराणि सर्वाणि मंत्रयंत्राणि भूतले भूचराः खेचराश्चैव जलजाश्चोपदेशिकाः सहजा कुलजा माला डाकिनी शाकिनी तथा अंतरिक्षचरा घोरा डाकिन्यश्च महाबलाः ग्रहभूत पिशाचाश्च यक्ष गंधर्व राक्षसाः ब्रह्म राक्षस वेतालाः कुष्मांडा भैरवादयः नश्यन्ति दर्शनातस्य कवचे हृदि संस्थिते मानोन्नति भवेद्राज्यं तेजो वृद्धि करम परम। ये इस दुर्गा कवच के अंदर जो पूरा स्तांजा है, मंत्र का जो एक संपुट है, इसका उच्चारण करने मात्र से ही आपके आसपास अगर कोई भी नकारात्मक ऊर्जाएं विद्यमान होती है तो वो नष्ट हो जाती है। वो पूरा जो कवच रहता है वो पंद्रह मिनट उसमें लग सकते हैं। दिन के अगर आप मान लो इक्कीस बार कर रहे हो उस कवच का पाठ, एक सौ आठ दिन तक ये अगर कवच आप कर रहे हो तो सिर्फ नकारात्मक ऊर्जा ही नहीं, आपके अंदर का जो भय है, जो डर है, अज्ञात भय किसी भी चीज़ का, करियर रिलेटेड, अपने आप के रिलेटेड, अपनी रिलेशनशिप के रिलेटेड, पर्सनल, प्रोफेशनल, किसी भी प्रकार का भय वो नाश हो जाता है। क्योंकि बीच में एक मंत्र है, नमस्ते तू महारौद्रे महाघोर पराक्रमे महाबले महोत्साहे महाभय विनाशिनी। जो महानतम भय का नाश करने के लिए सक्षम है, कैपेबल है, वो आदि शक्ति को, वो दुर्गा माँ को हम पूज रहे हैं इस वक्त। और जब ये शक्ति इन्वोक करी जाती है, जब माँ की ऊर्जा जागृत करी जाती है, तब दुनिया में ऐसा कोई भी कार्य, अभिचार क्रिया, दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो आपके ऊपर कुछ भी गलत चीज़ कर पाए। तो मेरा बहुत ही ज़्यादा मानना है कि अगर आपको कुछ भी लग रहा है तो सबसे पहले अच्छे से सोचिए कि वाकई में नेगेटिव एनर्जी काम कर रही है। अगर वाकई में ऐसा कुछ है तो बाहर जाने की बजाय सबसे पहले आप अपने तरीके से, अपने ही माध्यम से आप साधना करिए। क्योंकि जब भी आप प्राइम मिनिस्टर को आप जानते हो तब आपको क्लार्क को कांटेक्ट करने जाने की क्या ज़रूरत है? एक मीडिएटर को क्यों चाहिए आपको? आप स्वयं प्राइम मिनिस्टर तक पहुंच सकते हो, प्रधानमंत्री तक पहुंच सकते हो, तो आपको क्लार्क के थ्रू क्यों जाना है? सीधी हॉटलाइन है ना आपके पास। हर एक आत्मा का कनेक्शन परमात्मा के साथ होता ही है। आपको सिर्फ वो कनेक्शन पहचानने जाना है, आपको सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है कि मैं उन तक कैसे पहुंच पाऊँ। तो इसी चीज़ की आवश्यकता रहती है। अगर कोई भी अभिचार क्रिया या, या फिर ऐसा कुछ भी करा गया हो तो सबसे पहले कोशिश यही करिए कि घर पे बैठकर अपनी साधना के माध्यम से उस चीज़ों को टालने का, उसको नष्ट करने का प्रयत्न करें।
ये जो आपने पूरा क्रिया बताई, वो जो कहानी बताई आपने जो एक्चुअल में हुई भी थी, उससे बहुत चीज़ें क्लियर हो गई हैं, समझ में आ गया कि हाँ अघोरी की कितनी पावर होती है और कितनी कितने सिद्ध लोग ही होते हैं। बट मेरा एक क्वेश्चन यहाँ पे ये राइज होता है कि आ, जैसे आ, आपने बताया पूरी क्रिया में कि एनिमल्स को भी कष्ट पहुँचाया गया है, उसमें बकरा था और एक भैंसा था, तो सब भगवान के क्रिएचर्स हैं, तो उनको मारकर तो उसका उसकी भी तो पनिशमेंट फिर मिलनी चाहिए, वो कैसे ओवरकम होता है?
जी। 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 बहुत ही ज़्यादा सुंदर और कंटेम्प्ररी क्वेश्चन है ये, क्योंकि जब भी हम बलि क्रिया के बारे में बात करते हैं ना, लोगों के हमेशा नेगेटिव रिएक्शंस ही होते हैं, जो एक हद तक सही भी है, चलो ठीक है। वास्तव में बलि क्रिया का जो विधान था भाई, वो ये था, हर एक साधक में, हर एक मनुष्य के शरीर में पांच प्रकार के वायु रहते हैं। प्राण वायु, अपान वायु, उदान वायु, समान वायु और प्राण, अपान, उदान, समान और वयान वायु, ये पांच प्रकार के वायु रहते हैं। बलि क्रिया जब करी जाती है तब जिस एनिमल को वहाँ पे लाया गया है बलि के हेतु, बलि के प्रयोजन के लिए, उसके बॉडी के अंदर साधक अपने प्राण डाल देता है। ये कैसे करा जाता है?
जब भी कोई बलि दी जाती है तब भगवान से ये प्रार्थना की जाती है कि ये जो पशु है इसे पशु योनि में से, ये जो पशु का इसको देह मिला है उसको बोला जाता है पशु योनि, ठीक है, अलग अलग प्रकार की योनियाँ रहती है। तो पशु योनि में से मुक्ति देकर इसकी जो आत्मा है उसे उसका ऊर्ध्व मार्ग के, मतलब उसका एक इवॉल्व आप करें, उस आत्मा को आप ऐसी गति दे, सदगति दे, ताकि वो अगले जन्म में एक अच्छा देह धारण कर पाए, वो फिर से पशु की योनि में जन्म ना ले। और तब ये चीज़ करी जाती है कि खड़ग के माध्यम से जब वो बलि दी जाती है उसके पहले साधक स्वयं अपने प्राण, अपनी ऊर्जा, अपनी आत्मा उसके अंदर डाल देता है, पशु के अंदर। जब वो प्राण उनके अंदर डाले जाते हैं तब उनका मस्तक धड़ से अलग किया जाता है। और इतना होने के बाद जब उनका जो शिष्य रहता है, साधक का शिष्य, जो मस्तक अलग किया गया है उसको एक पात्र में लेकर, जो एक रक्त होता है उसका मस्तक का, उस उसे अपने हाथ से, अपने अंगूठे से उसको साधक को तिलक किया जाता है। और इस त, इस माध्यम से, इस तरीके से जो प्राण पशु के अंदर डाले दिए डाल गए होते हैं, उस प्राण वापस बॉडी में आ जाते हैं, साधक के बॉडी में उसको वापस से लाया जाता है। तो ये क्रिया के थ्रू वास्तव में पौराणिक काल में बलि दी जाती थी। और इसका जो उल्लेख हमें मिलता है, इसका जो वर्णन हमें मिलता है ना, बाबा कीनाराम के जो अघोर संस्थान वाराणसी में है, उनकी अघोर की जो ऑथेंटिकेट किताबें हैं उनमें से ये वर्णन मिलता है। लेकिन हमारी दिक्कत यही है भाई कि हम शास्त्र पढ़ना, ग्रंथ पढ़ना भूल गए। अगर हम वाकई में ये चीज़ें पढ़ें, अगर हम वाकई में बलि के पीछे का सत्य जानने का प्रयत्न करें, तो आपको पता चलेगा कि बलि कभी भी किसी आत्मा को मारने के लिए, किसी जीव को हानि पहुंचाने के लिए शुरू ही नहीं की गई थी। बलि तो अपनी दी जाती है, तब जाकर वो समर्पण के साथ देवता प्रसन्न होते हैं। बलि किसी देवता, कि, किसी पशु की बलि देने से क्या फ़ायदा? देवता प्रसन्न तभी होंगे जब आप अपने ऊपर कुछ कष्ट लेकर देवता को प्रसन्न करने की कोशिश करो ना। जब तक आपकी आत्मा उस पशु के पशु के शरीर में नहीं जाती, आपकी आत्मा को वो कष्ट नहीं पहुंचता, तब तक देवता का है क्यों प्रसन्न होंगे? तो ये हेतु था बलि विधान का, ये हेतु था बलि की क्रिया के पीछे का। लेकिन समय के साथ धीरे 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 लोगों ने चीज़ें लिटरल लेना शुरू कर दिया और जो सही मीनिंग था, गूढ़ मीनिंग था, रहस्यमय मीनिंग था विधियों के पीछे का, वो धीरे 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 समय के साथ लुप्त होता गया।
ये भी हमें अभी पता चला है, वरना पहले तो हम भी यही सोचते थे कि ऐसे ही होता था। ये तो हमें पता ही नहीं था कि अपनी आत्मा उसमें आती है फिर वो होता है। तो ये हमारे हमारे अंदर भी पुराना वाला कॉन्सेप्ट था।
अच्छा सर, एक और चीज़ बिफोर we and this, हम लोग बहुत सारे लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, Black Magic की बात करते हैं, बट uh, हम अपने पर्सनल तौर पे तो ये सोचते हैं अगर कोई किसी पे Black Magic करा रहा है ईर्ष्या के चलते या जेलसी के चलते या किसी का नुकसान कराना चाह रहा है किसी मीडियम को यूज़ करके, तो हम तो ये सोचते हैं कि उन पे भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट आता होगा। सिंस आप इसमें एक्सपर्टीज़ रखते हैं, आपको पता होगा, तो अगर कोई किसी पे कुछ करवा रहा है विद अ बैड इंटेंशन, तो उसके कर्म के फल क्या होते हैं, कुछ अगर आप बता सकते हो शॉर्ट में।
बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में शास्त्रों में कही गई है। एक जो चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि जब भी आप किसी जीव का, किसी आत्मा का बुरा चाहते हो, उनको आप हानि पहुँचाते हो, तब आपका जो एक कर्म का खाता रहता है ना, वो इतना ज़्यादा मैनिपुलेट हो जाता है कि उसको क्लियर करने में जन्मों लग सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटे मोटे छोटे मोटे विचार की बात नहीं कर रहा हूँ, थॉट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ अभिचार क्रिया जैसी कुछ बड़ी चीज़ें आप अगर कर रहे हो तो उसको, उस कर्म को क्लियर करने के लिए आपको हो सकता है जन्म लग जाए कहीं। काफ़ी बार ये देखने को मिला है कि एक बार अगर इंसान ने अपने मनुष्य योनि में कुछ चीज़ों का गलत फ़ायदा उठाया है तो उसे आगे के कई जन्म तक अधोलोक में जाना पड़ता है। अधोलोक यानी जो हम लेमैन लैंग्वेज में जिसे पाताल कहते हैं, the lower dimensions which is Atal, Vital, Sutal, Talatal, Rasatal, Mahatal और पाताल। हम भूलोक में हैं, भूलोक से नीचे ये सात लोक हैं। भूलोक के ऊपर भूलोक, फिर भुवरलोक, महरलोक, जनलोक, सत्यलोक, तपोलोक और वैकुंठ। ये ऊपर के ऊर्ध्वलोक माने जाते हैं। अगर आप अच्छे कर्म करते हो, अगर आप साधनाएं करते हो, अगर आप लोगों का भला करते हो, अगर आपके दिल में लोगों के प्रति करुणा है, दया है, किसी की मदद करने की भावना है, तो आप मृत्यु के बाद ऊर्ध्वलोक में जाते हो, आपकी आत्मा। अगर आपने किसी का बुरा किया है तो आप जाते हो अधोलोक के अंदर, यानी कि किसी अलग प्रकार की योनि में। हो सकता है आप कीड़े मकोड़े की भांति जन्म ले, हो सकता है आप सांप बनकर जन्म ले। ऐसा जीवन जो बिल्कुल ज़्यादा एकदम ख़राब है और आपके लिए, आपके आत्मा के लिए बहुत ही ज़्यादा हानि प्रेरक कह सकते हैं आप। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा मैटर करती है कि आप किस इंटेंशन के साथ काम कर रहे हो। मैं हर बार लोगों को एक चीज़ कहता हूँ भाई कि कभी भी एनर्जी ख़राब नहीं होती, एनर्जी बुरी नहीं होती, ऊर्जा बुरी नहीं होती। न्यूक्लियर ऊर्जा जो है वो ऊर्जा बुरी नहीं है, लेकिन न्यूक्लियर एनर्जी को आप बॉम्ब के तौर पर भी यूज़ कर सकते हो और इलेक्ट्रिसिटी लाने में भी यूज़ कर सकते हो। It is up to you ये आपके इंटेंशन के ऊपर, आपके हेतु के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उस ऊर्जा का प्रयोग किस तरीके से करना चाहते हो।
कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है कि ये कोई बुरा कर रहा है तो उसको पता तो लगे कि हाँ भाई तूने इतना बुरा करा है और पछतावा हो अगले को।
बिल्कुल बिल्कुल।
और दोस्तों इसी के साथ ख़त्म करते हैं इस podcast को। बहुत मज़ा आया परख जी आपके साथ बात करके। मैं जनता से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको इस podcast में मज़ा आया तो नीचे कमेंट करिए कि हम पार्ट टू करें परख जी के साथ, क्योंकि मुझे वो जो लोक वाला कॉन्सेप्ट आपने बताया उसको एक्सप्लोर करने में बहुत इंटरेस्ट है और मुझे लग रहा है
और साथ ही साथ इतने सवाल आ रहे थे मैंने, वो हम नहीं पूछ पा रहे because of the duration of course, बहुत ज़्यादा लंबा हो गया था।
जी।
तो ख़त्म करते हैं। और आप कह रहे थे कुछ पूर्णाहुति करेंगे?
अगर इफ़ यू अलाउ मी, हम मैं पूर्णाहुति करना चाहूँगा क्योंकि एपिसोड की शुरुआत में हम लोगों ने डिवाइन एंटिटीज़ को इन्वोक किया था, तो उनको अभी पूर्णाहुति करना ज़रूरी है।
हाँ जी जी।
ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्। श्री जगदम्बा अर्पणमस्तु। श्री महागुरु ओम स्वामी अर्पणमस्तु।
ऑल राइट गाइज, मिलेंगे आपसे ऐसे ही एक और मज़ेदार एपिसोड में। टिल then अपना ध्यान रखिए और पॉजिटिव रहिए। अच्छे अच्छे podcast हमारे चैनल पे सुनते रहिए। परख जी के सारे सोशल मीडिया हैंडल्स डिस्क्रिप्शन में हैं, इनकी बुक का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, आप ऑर्डर करके।
और आपको इस टॉपिक के बारे में और ज़्यादा पढ़ना है तो हमारी एक वेबसाइट है realhitstories.com, वो भी जाके चेकआउट करो, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Okay bye bye, till then see you, जय श्री राम।
ऑल राइट गाइज, ये था आज का podcast. उम्मीद है आपको कुछ नया सीखने को मिला, कुछ नया जानने को मिला। बहुत ही इंटेंस और बहुत ही इंटरेस्टिंग एपिसोड था ये। और परख भाई के साथ हम एक और एपिसोड शूट कर चुके हैं, वो भी बहुत जल्दी आएगा। जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि डाउनलोड करना ना भूले रियल 11 ऐप। सिर्फ क्रिकेट ही नहीं, आप वहां पर लूडो भी खेल सकते हैं। लूडो खेल के भी बहुत सारे इनाम जीत सकते हैं। तो जाओ डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और यूज़ करना मत भूलना हमारा प्रोमो कोड realhit। आपके भाइयों की अपनी ऐप है यार, जाके डाउनलोड करो और प्यार दिखाओ थोड़ा, आपका नुकसान नहीं कराएंगे हम। जाओ खेलो।